हलो और वेलकम फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम Microsoft Access ये एक तरह से software जैसा हम software कस्टमाइज करते हैं कस्टमाइज कैसे करेंगे वो सारी बाते जानेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको उपन करना है Microsoft Access मेरे पास 2007 भी है और 2016 भी है मैं इस समय 2016 को उपन कर रहा हूँ यहां से Microsoft Access 2016 मैंने उपन कर रहा है अब हमें यहां पर बिखा भी देता हूँ कैसा आपका दिखेगा software यहां पर देख सकते हैं एक product detail है यह देख सकते हैं ठीक है और यह quantity है ठीक है लेकिन हमें क्या करना है हम direct बनाएंगे form तो यहां से चलते हैं blank form पर यह आपको blank form पर आ जाना है अब जब blank form पर आप आएंगे तो यह कुछ इस तरह से आपको दिखेगा अगर कोई detail इसमें लेना चाहते हैं तो आप पहले design view पर आ जाएए यहां से मैं design view पर आ जाता हूँ ठीक है और अब यहां पर हम show tables पर जाएंगे product detail में जो आपको चाहिए product ID, product name और price यह माल दीजिए यह ले लिए आपने ठीक है इसमें चाहिए तो आप यह इस तरह से background image वगर कुछ लगाना चाहते है या फिर color इसका बदलना चाहें तो वो कर सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ यहां से इसको bold बना लेता हूँ मैं अब इसको में क्या करना है इस पर click रखना है ठीक है और इसे close कर दीजे और आपको आना design पर यहां से property sheet open कर लेना है यह form selection में रहना चाहिए और property sheet को open कर लेना है ठीक है form 1 है आप देखिए यहां पर form 1 इसमें आ जाएगा यह form है तो यहां पर हम form पर आ जाते हैं तो यह हमें form 1 दिखाई पढ़ने लगए इसका नाम हमने form 1 रखा है यहां से आएंगे और यहां पर देख सकते हैं pop-up यह जो pop-up दिख रहा है आपको तो आपको करना है yes यह no है तो इसको आपको yes कर देना है अब किया करना है अब फिर वापिस याना है उसी form पे ये form आपको ध्यान रखना है form पर ही रहना है आपको ठीक है और यहां पर अब आपको यह code लिखना है ठीक है code कैसे लिखेंगे वो बता देता हूँ आपको कहा जाना है three dots पर click कर दीजे और यहां से आ जाएए code builder पर अब जब code builder पर आएंगे तो यह इस तरह का जो visual basic code का format है यह open हो जाएगा यहां पर आपको लिखना है code कैसे लिखेंगे चलिए आईए आपको बता देता हूँ आपको लिखना है do cmd जैसे मैं लिख रहा हूँ do cmd ठीक है do cmd लिखने के बाद dot लगाईए और इसे कर दीजे maximize maximize ठीक है यह maximize लिख दीजे और फिर अब आजाएए कहां नीचे एंटर करके नीचे आईए यहां पर लिखना है आपको st doc name ठीक है यहां पर st कर देता हूँ मैं और doc name लिखना है आपको doc name ठीक है जैसे मैं लिख रहा हूँ बिल्गुल वैसे ही आपको भी लिखना है और doc name लिखने के बाद आपको लिखना है is equal to अब आपके form का नाम है form 1 तो यहां पर double entered quotes में लिखना है आपको form 1 यह लिख करके double entered quotes को close कर दीजिए और फिर यहां पर do cmd.open form आप इसको open करने की बारी तो यहां पर do cmd.open form फिर यहां पर st और फिर यहां पर doc name ठीक है doc name यह हमने कर दिया इसके बाद आपको क्या करना है यहां पर 3 बार 3 बार कॉमा लगाना है ठीक है 3 times तो पहली बार हो गया फिर gap दीजिए फिर दूसरी बार लगाए फिर gap दीजिए फिर तीसरी बार लगाए तीन बार कॉमा लगाने के बाद फिर यहां पर आपको लिखना है इसको link करवाना है st link criteria ठीक है तो यहां पर st small letters में ठीक है और फिर एक बार gap देने के बात करना है आपको यह एक बार gap दीजिए फिर यहां st link ठीक है और without any kind of gap यहां पर लिखना है आपको criteria ठीक है criteria लिख दिया बस यह काम अब आपका हो गया है अब आपको क्या करना है इसको यहां से save कर लेना है सिर्फ ठेक है form 1 के नाम से इसे save कर लेता हूँ ठेक है और इसको अब close कर देता हूँ ठेक है और अब इस form को हम देखेंगे तो ये देखिए इस तरीके से ये हमारा form देखेगा अगर आपको next पर जाना है तो यहां से next पर जा सकते है third, fourth, fifth जो भी आपको enter करना हो आप यहां पर enter कर पाएंगे तो अमीद करता हूँ ये बात आपके समझ में आई होगी कि ये form हम कैसे बना सकते हैं